आज की वीडियो में मैं बहुत ही टेस्टी पनीर टिक्का मसाला की रेसिपी शेयर करूंगी, जो बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बनेगा। रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा अच्छा टेस्टी ये घर में तैयार होगा बिना किसी फैंसी इक्विपमेंट के। ये गैस स्टोव पर ही आप बनाकर इतने अच्छे पनीर टिक्का मसाला आप तैयार कर सकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हंकर्ड तैयार करना है। अगर आपके पास टाइम नहीं है और आप कपड़े में नहीं बांधना चाहते तो इस तरह से छलनी में रख सकते हैं। बस छलनी चाय की छलनी होनी चाहिए, बारीक छलनी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा मोटी छलनी होगी तो उसमें से दही भी पार निकल जाएगा। तो बस इस तरह से आप देख रहे हैं कि दही मैंने रख दिया है, बारीक छलनी का इस्तेमाल किया है और इसको अब साइड में रख देते हैं। अब एक पैन में दो टेबलस्पून मैंने सरसों का तेल लिया है। दो टेबलस्पून ही लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, पर सरसों का तेल ही लेना है इस वक्त। इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है पनीर टिक्का में। इसको अच्छी तरह से तेज़ गर्म कर लेना है। ये देखिए धुआं उठने लगा है। अब उसके बाद गैस का बर्नर ऑफ कर दिया है। पंद्रह से बीस सेकंड के लिए इसको ठंडा कर लेंगे। अब भी ये तेल गर्म है, ठंडा पूरी तरह नहीं हुआ है। अब इसमें हमने बेसन को भूनना है। दो टेबलस्पून बेसन लिया है। लगातार इसको चलाते रहेंगे, गैस का बर्नर ऑन नहीं करना है। बस इसी तरह से इस गर्म तेल में ये भुन जाएगा। ये देखिए गैस का बर्नर ऑफ है, मैंने ऑन नहीं किया है, फिर भी आप देख रहे हैं कि बेसन हमारा अच्छी तरह से पक रहा है। अब बेसन हमारा काफ़ी अच्छे से पक चुका है, कलर आ गया है। अब भी इसमें हीट है, ये गर्म है अभी भी, और आप देख रहे हैं बेसन का कलर कितना अच्छा हो गया है। अब इसमें कश्मीरी लाल मिर्च एक टीस्पून वो ऐड कर देंगे। ऑयल अभी भी गर्म है, गर्म तेल में जब लाल मिर्च इस तरह से ऐड करते हैं तो कलर बहुत अच्छा आता है। और कश्मीरी लाल मिर्च या देगी लाल मिर्च का कलर वैसे भी बहुत अच्छा आता है और वो तीखी भी ज़्यादा नहीं होती। मिक्स कर लिया है, गैस मैंने अभी तक भी ऑन नहीं की है। अब इसको एक बड़े बर्तन में ले लेते हैं ताकि हमें पनीर मैरिनेट करने में आसानी रहे। इसको ठंडा करना है हमने, और ठंडा करने के बाद एक टीस्पून इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल दिया है, नमक डाल दिया है और ये कसूरी मेथी हाथ से क्रश करके डाल दिया है हाफ टी स्पून, गरम मसाला हाफ टी स्पून, जीरा पाउडर हाफ टी स्पून, चाट मसाला एक teaspoon, black pepper one fourth teaspoon. सब चीज़ें एक साथ इसमें लेने के बाद अच्छी तरह से इसको मिक्स करना है। और जो हंकर्ड हमने तैयार किया था, आधा कप मैंने रखा था छलनी में और उसमें से चार या पाँच टेबलस्पून ही तैयार होता है, तो हमने इसमें चार टेबलस्पून दही लेना है और एक नींबू का रस। सारी चीज़ें लेने के बाद अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेना है। बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे ताकि मसाला वगैरह सब अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद एक बड़े साइज़ की कटी हुई प्याज ले ली है और शिमला मिर्च प्याज आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, मैंने एक एक ही ली है।
इसमें काफ़ी अच्छी लगती है अगर प्याज और कैप्सिकम आप और भी ज़्यादा इस्तेमाल करें। अब बस इसको मिक्स कर दिया अच्छी तरह से। उसके बाद हमने पनीर ऐड किया है 250 ग्राम और पनीर को बहुत ही आराम से करेंगे क्योंकि पीसेस टूट जाते हैं पनीर के। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और ये अच्छी तरह से मैरिनेट हो जाएगा। तब तक हम ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। और सबसे पहले एक छोटी गैस पर मैंने ये कोयला रख दिया है ताकि वो तैयार हो जाए हमारा स्मोकी फ्लेवर देने के लिए। और दूसरी गैस पर कढ़ाई चढ़ा दिया है। अब इसमें तेल ले लेना है दो टेबलस्पून। अब आप कोई भी तेल ले सकते हैं जो भी आप खाने वाला इस्तेमाल करते हैं। और कटी हुई प्याज ली है। प्याज आप थोड़ी मोटी भी काट कर ले सकते हैं, उसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है भूनने में। मैंने बारीक कटी हुई प्याज ली है और ये कोई ज़रूरी नहीं है हमने पेस्ट बनाना है तो आप मोटी कटी हुई प्याज भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको अच्छी तरह से हमने भूनना है। आप देख रहे हैं कोयला हमारा तैयार हो गया है। तो सबसे पहले ये जो पनीर है इसमें हम उसको रखेंगे। पहले इसके बीच में इस तरह से जगह बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से सेंटर में बिल्कुल यहाँ पे हमने रखना है। डायरेक्ट हम कोयला नहीं रख सकते, पनीर ख़राब हो जाएगा। तो या तो फॉइल पेपर आप इस तरह से बीच में रख सकते हैं, या फिर मैं जो करती हूँ कि मिट्टी का इस तरह से एक ढक्कन लेती हूँ और उसमें रखती हूँ कि ये बार-बार इस्तेमाल हो सकता है। बस इस तरह से वो कोयला रख दिया है और इसके ऊपर बस एक दो बूंद हमने देसी घी डाल दिया है। साथ में आप देख रहे हैं धुआं आने लगा है, साथ के साथ ही इसको कवर कर देना है। इसको ढक कर अब रहने देंगे। अब फिर से अपना तड़का देख लेते हैं। ये देखिए प्याज हमारी भुनने लग रही है। प्याज जब थोड़ी सी ऐसे ट्रांसपेरेंट हो गई है, अब हमने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है एक टीस्पून और इसको भी अच्छी तरह से पकाना है। ये बिल्कुल अच्छी तरह से ऐसे ब्राउन कलर की हो जानी चाहिए, तब हमने इसमें टमाटर डालना है। अभी हम अच्छी तरह से भून लेंगे तो ये ग्रेवी बहुत टेस्टी बनेगी और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप ग्रेवी को अच्छी तरह से पकाएं। आठ से दस काजू लिए हैं। काजू क्योंकि कटे हुए पीसेस हैं तो ज़्यादा दिख रहे हैं, पर ये आठ से दस पीसेस ही हैं अगर साबुत काजू आप देखें। नमक ले लिया है और इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हाई फ्लेम पर ही अभी मैं पका रही हूँ। ढक्कन लगाकर भी मैं इसको तेज आंच पर ही पका रही हूँ, बीच बीच में इसको चेक करती रही हूँ। और ये देखिए काफ़ी अच्छी तरह से पक गई थी। उसके बाद इसको अलग बर्तन में निकाल लिया है ताकि वो ठंडी हो सके। अब पनीर में से वो कोयला हमने निकाल देना है। अच्छा स्मोकी फ्लेवर इस पनीर में अब हो चुका है।
अब पनीर टिक्का तैयार कर लेते हैं। उसके लिए एक तरीका है कि आप इस तरह से एक तवे पर तेल या बटर से ग्रीस कर लें और उसके ऊपर पनीर और वो सब सब्जियाँ फैला लें जो शिमला मिर्च और प्याज हमने तैयार की थी। इसको पलट पलट कर इस तरह से सेके। और दूसरे तरीके के लिए इस तरह के मेटल स्क्रूअर हमने तैयार कर लेनी है। उसके लिए एक कच्चा आलू अच्छी तरह से धोकर मैंने ले लिया है और उसको डाइस में काट लिया है। अब किनारे पे लगा लिया है आलू और उसके बाद ये सब्जियाँ, जो पनीर है, सब्जियाँ हैं, सब हम इन स्क्रूअर में लगा लेंगे और दूसरे किनारे पर भी आलू मैंने लगा दिया है। बस इसी तरह से अपने स्क्रूअर तैयार कर लेंगे। ये बिल्कुल बहुत ही अच्छे स्मोकी फ्लेवर ऐसे लगेगा जैसे तंदूर से बनकर तैयार हुए हैं। अब हमारा काम ना बढ़े, गैस का बर्नर गंदा ना हो, उसके लिए फॉइल पेपर को इस तरह से मैंने डबल लिया है और उसे फोल्ड करके अब बीच में से काट लेंगे। तो इस तरह से बाद के काम भी आसान हो जाते हैं, आपकी गैस स्टोव गंदी नहीं होगी, आप आसानी से इसे साफ कर सकेंगे। अब तेज आंच पर ही इसको इस तरह से सेक लेना है। आप पकड़ की मदद ले सकते हैं, वैसे आलू की वजह से आपको हीट नहीं महसूस होगी, हाथ सेफ रहेगा। और दूसरा, पनीर अपनी जगह से हिलेगा नहीं, वो बार-बार घूमेगा नहीं, आलू से वो फिक्स रहेगा। हाई फ्लेम पर ही अच्छा कलर आने तक इनको सेक लिया है। अगर आप ऐसे ही इंजॉय करना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा चाट मसाला और नींबू का रस ऊपर से डालें और इसी तरह से इंजॉय कर सकते हैं। अब स्क्रूअर से इसको निकाल लेंगे पनीर टिक्का मसाला बनाने के लिए। ये देखिए, देखने में ही कितने अच्छे लग रहे हैं, तो ज़्यादा बनाइए क्योंकि बच्चे हो या बड़े इसे देखकर कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, वो खाना चाहेंगे। आप थोड़ा सा चाट मसाला और नींबू का रस इसके ऊपर छिड़क दीजिए। ये पनीर टिक्का बिल्कुल तैयार है। एज अ स्नैक्स आप इसे सर्व कर सकते हैं। और अब हम ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। उसके लिए ये जो हमने ग्रेवी बनाई थी उसका पेस्ट बना लेना, और बहुत ज़्यादा स्मूथ पेस्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है। अगर ज़रूरत महसूस हो तो थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लेकर बटर भी इसमें ऐड कर रही हूँ। बटर को बहुत ज़्यादा हमने गर्म नहीं करना है। दो टेबलस्पून मैंने बटर लिया है, दो बड़ी इलायची ली है, बस ऐसे साबुत ही इलायची ले ली है, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर होगा। अब तड़का बिल्कुल इजी है, आपने सब चीज़ें बहुत अच्छे से पकाई थी तो ये झटपट तैयार हो जाएगा। वो सारी ग्रेवी हमने ले ली है जो हमने पेस्ट बनाया था, और साथ में थोड़ा सा पानी लिया है ताकि वो ग्रेवी निकल आए। ये मैरिनेशन जो बचा हुआ है ये ले लेंगे, इसमें बहुत अच्छा स्मोकी फ्लेवर है तो जितना भी हो वो ज़रूर ले, इससे बहुत अच्छा इस ग्रेवी में टेस्ट आएगा। थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया है और ये देखिए ग्रेवी को तेज आंच पर ही मैं पका रही हूँ। ढक्कन लगाने के बाद भी तेज आंच पर ही बस बहुत झटपट ये तैयार होगी। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करने हैं। धनिया पाउडर एक टीस्पून, काली मिर्च का powder one fourth teaspoon, red chilli powder one teaspoon, सब ऐड करने के बाद अच्छी तरह से हाई फ्लेम पर इसको पकने देंगे।
मिक्स अच्छी तरह से करते रहेंगे नीचे तक। और तीन से चार हरी मिर्च को इस तरह से स्लाइस में काट लिया है। दो टेबलस्पून मैंने हरा धनिया ले लिया है। जो पनीर टिक्का हमने बना के रखा था वो पूरा ले लिया है। इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे, पानी ऐड करेंगे कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए। बस बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं ऐड करना है क्योंकि इसकी थोड़ी थिक ग्रेवी ही होती है, आप रेस्टोरेंट में देखते हैं। और बस अब इसको ढक कर दो से तीन मिनट के लिए और पकाया है। और अब इसमें एक टेबलस्पून हनी डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर दिया है। वो पार्ट मिस हो गया है वीडियो बनाते हुए। अब फ्रेश क्रीम दो टेबलस्पून वो ऐड कर दिया है। फ्रेश क्रीम की जगह आप मलाई भी ले सकते हैं। इसको भी अच्छी तरह से मिक्स करके दो से तीन मिनट के लिए और पकाया है। ये हमारी सब्जी बिल्कुल तैयार हो गई है। इसे आप गर्मा गर्म चपाती, राइस, पराठे, नान किसी भी चीज़ के साथ सर्व करें, ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी ज़रूर करें मेरे चैनल को ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.